मेरा नाम बंटी है, ये मेरी टेक्सी है, मैं कई सालों से दिल्ली में टेक्सी चला रहा हूँ, पर एक दिन कुछ अजीब सा हुआ, एक लड़की ट्यूशन पढ़के घर जाने के लिए मेरी टेक्सी के पास आई और बोली, भाईया चलोगे वसंत वियार, शाम करीब साड़े 6 बजे से, मैंने कहा, जी जरूर, बैठिये, उसके बाद टेक्सी में बैठने से पहले, उसने दो फोटो क्लिक की, एक मेरी और दूसरी टेक्सी की, और आकर टेक्सी में बैठ गई, मुझे बड़ा आजीब सा लगा, और मुझसे रहा नहीं गया, तो मैंने उससे पूछा, कि मैडम ये आपने क्या किया, उसका जवाब सुनकर मैं दंग रहा गया, आप भी सुनिये, कुछ नहीं अपने घर बताया, कि मैं तुम्हारी गाड़ी में घर तक आ रही हूँ, ताकि मैं सेफली घर पून जाओं, उसका जवाब सुनने के बाद, लगा कि ये सही कर रही है मैं सोचन लगा, कि अगर सब लड़कियां ऐसा करें, तो किसी ऑटो या टेक्सी ड्राइवर की हिम्मत नहीं है, कि वो किसी से बत्तमीजी करें, और फिर एक निर्भै बनें चल कर मूवी का प्लान करते हैं, और देन डिनर लेके ही लोटेंगे क्या बात है, आजकल तुमारे पास बहुत फ्री टाइम है कामवाली जो रख लिये मैंने, सारा काम यही कर लेती है सुनना, इसे मेरे घर पर भी भेज़ देगी? हाँ, हाँ, बिल्कुल, ए लड़की, कल यहाँ आने से पहले सपना अंटी के घर हो आना वो लड़की आई क्या? वो तो आके चली गए, कहाँ? वहीं, जहाँ उसे जाना चाहिए कर दो आना चाहिए